प्रीति तुम यहाँ? और ये सब किसने किया? मतलब तु, तुम्हें भी? मुझे बहुत डर लग रहा है प्रीति, बहुत ज्यादा डर लग रहा है मुझे। तुम्हें दर्द हो रहा होगा ना? है, बहुत दर्द हो रहा होगा तुम्हें। मुझे भी हुआ था बहुत ज्यादा दर्द, बहुत दर्द हुआ था मुझे जब तुमने उस दिन सबके सामने बोला कि माँ बाप का ठिकाना नहीं, खानदान का ठिकाना नहीं, और ये लड़का, ये लड़का शादी करने के ख्वाब देख रहा है। उसी दिन सोच लिया था मैंने, अगर तुम मेरी नहीं हुई तो तुम्हें किसी और की भी नहीं होने दूंगा, किसी और की भी। बहुत बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ही प्यार किया था मैंने तुम्हें, तुम्हारे लिए जान तक दे सकता था, पर पर तुमने मेरी कदर ही नहीं करी, क्योंकि कोई नहीं था ना मेरा, अकेला था मैं। और जब छुट्टियों में सारे बच्चे अपने माता पिता के साथ घूमने जाते थे और जब वो वापसी आते थे मुझे अच्छे अच्छे किस्से सुनाते थे, लेकिन मैं, मैं अकेला हॉस्टल के बिस्तर पर पड़ा रहता था, रोता रहता था। बहुत अजीब सा फील होता था मेरे को, बहुत ही अजीब फील होता था। फिर उसके बाद तुम मेरी लाइफ में आई, लेकिन तुमने तुमने भी मेरी कदर नहीं करी। और क्या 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 कहा था तुमने कि मैं मैं एक चींटी नहीं मार सकता। हाँ, फिर उसके बाद तुम्हारे पिताजी की डेथ हो गई, क्या कहते हैं उसे, ईगो हर्ट, है ना। मैं अंकल जी के पास गया, मैंने बोला अंकल जी मैं प्रीति से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, प्लीज उसकी मेरे से शादी कर दो। मगर नहीं, वही बात, खानदान का पता नहीं, माता पिता का पता नहीं, और शादी करने का ख्वाब देख रहा है। अंकल ने कहा बे तू तो गली का कुत्ता कंजर पता नहीं क्या क्या टपोरी अपोरी लगता है। लेकिन मैंने कहा ठीक है अंकल, मैं टपोरी अपोरी सही, पकड़ी अंकल की गर्दन और दाब दिया नीचे।
बहुत मजा आया मेरे को, पूरे एक मिनट तक दबाता रहा। एक मिनट में तड़प तड़प के अंकल जी की जान निकल गई, लेकिन मैंने एक मिनट और दबाया। क्या कहते हैं उसे, सेटिस्फैक्शन। बहुत मजा आया मेरे को। क्या? अरे तुम मत डरो, तुम मेरा पहला प्यार हो ना, तो तुम्हें ज्यादा तड़पाऊंगा नहीं, और मैं तुम्हें तड़पते हुए देख भी नहीं सकता। वैसे ऑप्शन है तुम्हारे पास, तुम्हारे पापा को भी दिया था ऑप्शन हमने, शादी कर लो हमसे, वरना तुम पापा के पास जाना है क्या तुम्हें? हैं? बता दो जैसी मर्जी हो तुम्हारी। और हाँ, दस मिनट का समय है तुम्हारे पास, सोच लो। ओए सिगरेट कहाँ है मेरी? अच्छा ये पड़ी।